हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल फिजिक्स क्लासेस में। तो आज हम फिर से एक नए चैप्टर, जो हमारा फिजिक्स का नया चैप्टर है, चैप्टर नंबर नाइन, नई एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ये चैप्टर नंबर नाइन है और पुरानी एनसीईआरटी में चैप्टर नंबर टेन होता था। एक चैप्टर कम हो गया क्योंकि तत्वों के आवर्ती वर्गीकरण को रिमूव कर दिया गया है। तो अब ये चैप्टर नंबर नाइन है हमारा, प्रकाश, परावर्तन तथा अपवर्तन। इसकी हम एक्सरसाइज को सोल्व करने वाले हैं और यहाँ से आपको डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो चलिए चैप्टर नंबर नाइन प्रकाश, परावर्तन तथा अपवर्तन के कुछ एक्सरसाइज देखते हैं। ठीक है, चलिए एक्सरसाइज देखते हैं इसकी। इसमें लगभग पंद्रह क्वेश्चन होंगे, सत्रह क्वेश्चन है इसमें। कितने हैं? सत्रह। ठीक है, देखेंगे वन बाय वन सभी को। क्वेश्चन नंबर वन, ये है हमारा क्वेश्चन नंबर वन। निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता? क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, यहाँ से हम स्टार्ट करने वाले हैं। ठीक है, बताइए कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता? जल, कांच, प्लास्टिक, मिट्टी। कौन सा ऑप्शन होगा? तो जो जल है उसका भी आप क्या बना सकते हैं? प्रिज्म की भांति व्यवहार कर सकता है, जैसे कि रेनबो में होता है। कांच भी, कांच तो होता ही है, प्लास्टिक का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन मिट्टी को हम लेंस बनाने में प्रयुक्त नहीं कर सकते। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मिट्टी। मिट्टी का लेंस नहीं बनाया जा सकता। नंबर टू, किसी बिंब का अवतल दर्पण द्वारा, बिंब मतलब कोई वस्तु है, का अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब देखिए कैसा है, आभासी, सीधा तथा बिंब से बड़ा पाया गया। कैसा मिला? आभासी मिला, सीधा मिला और बिंब से बड़ा। वस्तु की स्थिति कहाँ होनी चाहिए आपको बताना है। कौन सा दर्पण है? अवतल दर्पण। कौन सा है? अवतल दर्पण। देखिए ये है आपके पास अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब जो बनते हैं वो है ये। ठीक है, इसने पूछा है क्या कि आभासी, सीधा और बिंब से बड़ा कहाँ बनेगा? आभासी, सीधा और बिंब से बड़ा। तो देखिए कुछ वाले केस में होगा। इस वाले में आप देखेंगे कि प्रतिबिंब कैसा बन रहा है, रियल। रियल का मतलब वास्तविक। कैसा है पहले वाले केस में? वास्तविक।
वास्तविक। दूसरे केस में भी देखेंगे आप क्या है, वास्तविक, जब वस्तु अनंत और सी के बीच में रखी है। तीसरे केस में भी वास्तविक, जब वस्तु सी पर रखी है यानी कि वक्रता केंद्र पर रखी है। चौथे केस में भी वास्तविक, जब वस्तु सी और एफ के बीच में रखी है। पांचवें केस में एक्सटर्नली एक्सट्रीमली मैग्नीफाइड बनेगा, इन्फिनिटी पर बनेगा, लेकिन उसने कहा है आभासी, सीधा तथा बड़ा। तो यहाँ पर देखिए आप, ये बड़ा भी बना है, वर्चुअल यानी कि आभासी, इरेक्ट मतलब सीधा और मैग्नीफाइड मतलब बड़ा। तो किस केस में बना है, छठे केस में, जब कहाँ पर रखी हो वस्तु, पोल और प्रिंसिपल फोकस के बीच। कहाँ पर रखी होगी, पोल का मतलब क्या है, पोल मतलब ध्रुव, और प्रिंसिपल फोकस का मतलब है मुख्य फोकस एफ, प्रिंसिपल फोकस मुख्य फोकस एफ, इन दोनों के बीच में रखी होगी तो तब वस्तु का प्रतिबिंब क्या बनेगा, क्या बनेगा, वस्तु का प्रतिबिंब बनेगा आपका आभासी, सीधा तथा बिंब से बड़ा। तो कौन सा ऑप्शन होगा देखिए, बताइए। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर टू का वक्रता केंद्र पर नहीं, रियल बनेगा यहाँ पर, रियल का मतलब वास्तविक, और बराबर बनेगा यहाँ और उल्टा बनेगा। वक्रता केंद्र से दूर नहीं, दर्पण तथा दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच, यही आंसर होगा। दर्पण का जो ध्रुव होगा और मुख्य फोकस होगा उसके बीच में कहाँ क्या बनेगा, प्रतिबिंब बनेगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर तीन, किसी बिंब का प्रतिबिंब, किसी बिंब का प्रति वास्तविक तथा समान साइज का प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए बिंब को उत्तल लेंस के सामने कहाँ रखा जाए? उत्तल लेंस के सामने बताना है कहाँ रखा जाए, बताइए। तो अगर आप किसी प्रतिबिंब को उत्तल दर्पण से फोकस दूरी के डबल पर रखेंगे, फोकस दूरी की दुगनी दूरी पर रखेंगे, तो जो प्रतिबिंब बनेगा वो कैसा बनेगा? प्रतिबिंब उत्तल दर्पण की बात कर रहा है यहाँ पर, किसकी बात कर रहा है, सॉरी उत्तल लेंस की, किसकी बात कर रहा है, उत्तल लेंस की। तो फोकस दूरी की दुगनी दूरी पर रखने पर जो प्रतिबिंब है वास्तविक बनेगा और समान आकार का बनेगा, वास्तविक और समान आकार का। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर, किसी गोलीय दर्पण तथा किसी पतले गोलीय लेंस की फोकस, दोनों की फोकस दूरी माइनस पंद्रह सेंटीमीटर है, दर्पण तथा लेंस संभवतः कौन से हैं, बताना है दोनों कौन से होंगे। देखिए चाहे लेंस अवतल हो चाहे दर्पण अवतल हो, मतलब अवतल दर्पण हो या अवतल लेंस हो, दोनों के लिए ये आपको याद रखना है, आगे काम आएगा। You negative लेते हैं, वी भी नेगेटिव होता है, एफ भी नेगेटिव होता है। अगर बात करते हैं उत्तल दर्पण की, किसकी? उत्तल दर्पण की। और बात करते हैं उत्तल लेंस की, किसकी? उत्तल लेंस की। दो दोनों ही केस में you negative, we positive और एफ भी कैसा होगा? पॉजिटिव होगा। एफ भी कैसा होगा? पॉजिटिव होगा। तो इस तरह से आप देखोगे कि दोनों क्या होने चाहिए? अवतल। अगर फोकस दूरी ऋणात्मक है तो दोनों क्या होने चाहिए? अवतल होने चाहिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव, किसी दर्पण से आप चाहे कितनी ही दूरी पर खड़े हो, आपका प्रतिबिंब सदैव कैसा बना? सीधा। ऐसा किस दर्पण में होता है? किसमें होता है? केवल समतल, केवल अवतल, केवल समतल, केवल उत्तल, या तो समतल या उत्तल। किसमें होता है? सीधा प्रतिबिंब बनेगा सदैव आपका। तो ऐसा समतल में तो होता है, लेकिन समतल के साथ साथ उत्तल में भी होता है। तो option number D correct answer होगा, समतल तथा उत्तल। यही देखकर आंसर मत लगा देना, इसको नीचे भी देखना, क्योंकि उत्तल में भी बनता है। तो उत्तल में भी क्या बनता है? सीधा। चलिए, किसी शब्दकोश में यानी कि डिक्शनरी में पाए गए छोटे अक्षरों को पढ़ते समय आप निम्न में से कौन सा लेंस पसंद करेंगे? कौन सा लेंस आप पसंद करेंगे? छोटे अक्षरों को आपको पढ़ना है, छोटे अक्षरों को पढ़ना है आपको, बताइए। तो हम उस लेंस का प्रयोग करेंगे जिसकी क्षमता अधिक होगी। पी जिसकी क्या होगी? अधिक। क्षमता जिसकी अधिक होगी, फोकस दूरी उसकी कम होगी। क्या होगी? कम। फोकस दूरी क्या होगी उसकी? कम। तो फोकस दूरी कम किसकी है? पचास, पचास, पाँच, पाँच। तो ये दोनों तो ऑप्शन नहीं हो सकते, इन दोनों में से है। आप उत्तल लेंस का प्रयोग करेंगे या अवतल लेंस का, ये आपको बताना है। तो हम प्रयोग करेंगे किसका? उत्तल लेंस का। किसका प्रयोग करेंगे? उत्तल लेंस का। किसका प्रयोग करेंगे? उत्तल लेंस का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दोबारा पढ़िए। पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी के अवतल दर्पण का उपयोग करके, फोकस दूरी है पंद्रह सेंटीमीटर, हम एक किसी बिंब का सीधा प्रतिबिंब बनाना चाहते हैं। बिंब का दर्पण से दूरी का परिसर क्या होना चाहिए, कितनी दूरी पर उसको रखना चाहिए? तो अगर आपको वो छह डायग्राम याद नहीं है जो भी मैंने ऊपर दिखाए थे आपको, कि अगर हम फोकस दूरी पंद्रह सेंटीमीटर हो, मतलब कहाँ कहाँ पर रखकर हम उसका सीधा प्रतिबिंब प्राप्त कर सकते हैं, तो उसकी कंडीशन थी क्या कि अगर हम प्रतिबिंब को, सॉरी, अगर हम वस्तु को किस किस के बीच में रखें, अगर हम वस्तु को फोकस और ध्रुव के बीच में रखें तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? क्वेश्चन नंबर सात, अगर हम वस्तु को, वस्तु को किसकी बात चल रही है? अवतल दर्पण की। वस्तु को फोकस तथा फोकस तथा ध्रुव के बीच रखेंगे तो रखने पर प्रतिबिंब कैसा बनेगा? सीधा बनेगा, सीधा प्रतिबिंब बनेगा, यानी कि इरेक्ट इमेज बनेगी। अगर आप इससे पहले रखेंगे तो उल्टी इमेज बनेगी अवतल दर्पण द्वारा, लेकिन अगर फोकस और ध्रुव के बीच में रखेंगे, अभी मैंने आपको दिखाया था डायग्राम, देखिए देखिए ये केस मैंने आपको बताया था। अगर हमने क्या किया, यहाँ पर देखिए प्रतिबिंब उल्टा, इस वाले केस में, इस वाले केस में उल्टा, इस वाले केस में भी उल्टा प्रतिबिंब बन रहा है, तीसरे केस में भी उल्टा बन रहा है, ये देखिए चौथा केस, इसमें भी उल्टा बन रहा है, पांचवें केस में देखिए, पांचवें में इन्फिनिटी पर बनेगा अगर फोकस पर रखेंगे, लेकिन छठा केस में देखिए, इस वाले केस में, ये वाला केस आपको दिखेगा कि अगर हम क्या करें कि जो वस्तु है उसको कहाँ पर रखें, अवतल दर्पण के एफ और पी के बीच में, तो प्रतिबिंब यहाँ पर आपको दिखाई देगा सीधा बनता हुआ। इसका मतलब ये होगा कि दूसरा डायग्राम देखें हम इसका, देखिए ये वाला, इस तरह से हमें वस्तु को कहाँ रखना होगा, ये फोकस है, ये पोल है, तो इसके बीच में हमें किसी वस्तु को रखना होगा। जब आप रखेंगे एक लाइन समांतर जाएगी और फोकस से होकर गुजर जाएगी, दूसरी लाइन सी से होकर जाएगी, सी से वापस आ जाएगी। ठीक है, तो आप देखोगे जब दोनों को पीछे मिलाएंगे तो प्रतिबिंब बनेगा ए डैश बी डैश, क्या बनेगा, ए डैश बी डैश। तो इस तरह से आप देखेंगे क्या कि जो वस्तु का, वस्तु को अगर हम कहाँ रखें, वस्तु को अगर हम फोकस तथा ध्रुव के बीच रखें तो प्रतिबिंब सीधा बनता है। इसका मतलब जो उसकी रेंज होगी, रेंज ध्रुव को लिखते हैं जीरो से, और फोकस कहाँ तक होगा, उसने दिया है क्वेश्चन में पंद्रह सेंटीमीटर तक। फोकस कहाँ तक होगा, पंद्रह सेंटीमीटर तक। तो रेंज कितनी होगी, जीरो से पंद्रह सेंटीमीटर, मतलब जीरो से पंद्रह सेंटीमीटर के बीच में रखेंगे अगर वस्तु को तो प्रतिबिंब कैसा बनेगा, सीधा। जबकि आप पंद्रह से ज़्यादा पर रखेंगे तो प्रतिबिंब उल्टा होता चला जाएगा, कैस और छोटा होता चला जाएगा, उल्टा और छोटा। ठीक है, तो इस ये आप किरण आरेख इसका इस तरह से आप बना सकते हैं, ये इसका किरण आरेख है, देख सकते हैं आप ये। ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर देखते हैं, ये हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन था। अब चलेगा हमारा क्वेश्चन नंबर एट। निम्न स्थितियों में प्रयुक्त दर्पण का प्रकार बताइए। इनमें बताना है कौन कौन सा दर्पण प्रयुक्त किया जाएगा। देखिए बताना है। बताइए सबसे पहले क्या है, किसी कार का अग्रदीप यानी कि हेडलाइट, हेडलाइट में बताना है कौन सा दर्पण यूज किया जाएगा। तो जो हेडलाइट होती है, हेडलाइट के अंदर कौन सा दर्पण यूज किया जाता है? जो कार की हेडलाइट होती है उसमें अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। किसका? अवतल दर्पण का। किसका प्रयोग किया जाता है? कॉनकेव मिरर। किसका प्रयोग किया जाता है? कॉनकेव मिरर का। कॉनकेव मिरर का क्या किया जाता है? प्रयोग किया जाता है। और जो बल्ब होता है, बल्ब को रखे रखते हैं कहाँ पर? मुख्य फोकस पर। कहाँ पर रखते हैं बल्ब को? मुख्य फोकस पर, जिससे कि किरणें जो होती हैं परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के क्या हो जाए, समांतर हो जाए और प्रकाश का सीधा और जो स्ट्रोंग है वो किरण पुंज मिले। समझिए, कार की जो हेडलाइट होती है उस हेडलाइट में जो मिरर बना होता है वो किस दर्पण का बना होगा? अवतल दर्पण का। और उसमें जो वस्तु है उस वस्तु को रखेंगे फोकस पर, और जब फोकस पर रखते हैं तो किरणें, प्रकाश किरणें कैसी हो जाती है? समांतर। अभी हमने डायग्राम में देखा था, अगर आप कहाँ रखेंगे उसको, फोकस पर रखेंगे तो प्रकाश किरणें कैसी हो जाएगी? समांतर हो जाएगी। कैसी हो जाएगी? समांतर। दूसरा केस देखिए, किसी वाहन का पार्श्व या पश्च दृश्य दर्पण, पीछे वाली लाइट बतानी है आपको, उसमें कौन सा दर्पण यूज होता है? उसमें देखने के लिए यूज किया जाता है उत्तल दर्पण का। किसका यूज किया जाता है? उत्तल दर्पण का, क्योंकि वहां पर प्रतिबिंब सदैव कैसा दिखता है? सीधा और छोटा। सीधा और कैसा दिखाई देगा? छोटा। सीधा और छोटा प्रतिबिंब दिखता है, तो वहां पर यूज होगा कौन सा? उत्तल दर्पण। तीसरा देखिए सौर भट्टी, कारण भी बताना इसलिए मैं आपको कारण बता रहा हूं। क्या है सौर भट्टी? बताइए। सौर भट्टी में जो सूर्य का प्रकाश है उसको केंद्रित करना होता है। क्या करना होता है? केंद्रित। और उसको केंद्रित करने के लिए अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? अवतल दर्पण। क्योंकि सूर्य ऐसा माना जाता है अनंत दूरी पर है और उससे जो प्रकाश की किरणें आएगी वो समांतर आएगी। जब कोई प्रकाश स्रोत अनंत पर होता है तो उसके प्रकाश किरणें कैसी आएगी? समांतर। और अवतल दर्पण से परावर्तित होकर कहाँ पर फोकसित हो जाती है? फोकस पर। कहाँ पर? जो फोकस बिंदु है उस पर फोकसित हो जाएगी, जिससे जो ताप है वो बहुत तेजी के साथ बढ़ जाता है। ताप क्या हो जाता है? बहुत तेजी से बढ़ जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आप देखेंगे ये। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 देखिए, किसी उत्तल लेंस का आधा भाग काले कागज, किसी उत्तल लेंस का, एक मिनट, ये रहा क्वेश्चन नंबर नाइन। किसी उत्तल लेंस का आधा भाग काले कागज से ढक दिया जाता है, क्या यह लेंस किसी बिंब का पूरा प्रतिबिंब बना पाएगा? अपने उत्तर की प्रयोग द्वारा जांच कीजिए, प्रेक्षणों की व्याख्या कीजिए। क्या किया देखिए, हमने लिया, मान लीजिए एक एग्जाम्पल है क्वेश्चन नंबर नाइन। नाइन में हमने एक दर्पण लिया, कौन सा दर्पण मान लेते हैं, हम दर्पण ले रहे हैं उत्तल। कौन सा दर्पण ले रहे हैं? उत्तल। ठीक है, ये एक उत्तल दर्पण लिया हमने, ये एक उत्तल दर्पण है। ठीक है, यहां पर इसके एक वस्तु रखी है, मुख्य अक्ष है ये इसकी, इसकी मुख्य अक्ष पर कोई एक वस्तु रखी है इस तरह से, एक वस्तु है ए और ये है बी, ए बी कोई वस्तु है। अब इससे क्या होगा, जो प्रकाश की किरणें चलेंगी एक मुख्य अक्ष के समांतर जाएंगी, समांतर जाने के बाद क्या हो जाएगा, फोकसित हो जाएंगी। कहां पर? समांतर जाने के बाद इस तरह से फोकस पर क्या हो जाता, सॉरी, अब क्या होगा, समांतर जाएगी, समांतर जाने के बाद फोकसित हो जाएगी इस तरह से। ठीक है, दूसरी प्रकाश की किरणें क्या होगा कि जो दूसरी प्रकाश की किरणें हैं वो इसके प्रकाशिक केंद्र से होकर जाएगी ऐसे, और दोनों जहां पर मिलेगी वहां पर इसका प्रतिबिंब बनेगा। क्या बनेगा? प्रतिबिंब। दूसरे पेन से दिखा देता हूं, यहां पर बना इसका प्रतिबिंब। ठीक है, ये प्रतिबिंब बड़ा बनता है थोड़ा, प्रतिबिंब बना A dash B dash. Question में उसने ये कहा, अब हमने क्या कर दिया कि हमने इसका आधे भाग को क्या कर दिया, काला कर दिया, कागज से ढक दिया। तो अब क्या होगा, अगर हम लेंस के आधे भाग को कागज से ढक दें, केवल आधा प्रतिबिंब, आधे लेंस से प्रतिबिंब बने, तो प्रतिबिंब बताना है कैसा बनेगा। क्वेश्चन ये है, प्रतिबिंब बताना है इसमें कैसा बनेगा, सोचिए और बताइए। तो सबसे पहले ये मत सोचना कि अगर हमने आधा लेंस कागज से ढक दिया है या किसी चीज से ढक दिया है तो प्रतिबिंब भी आधा बनेगा, नहीं, प्रतिबिंब पूरा बनेगा। क्या बनेगा? प्रतिबिंब पूरा। तो प्रतिबिंब क्या बनेगा यहां पर? पूरा बनता है। प्रतिबिंब कैसा बनता है? पूरा बनता है। कागज से ढकने पर भी प्रतिबिंब कैसा बनता है? पूरा। कागज से ढकने के पश्चात प्रतिबिंब कैसा बनेगा? पूरा बनेगा, आधा नहीं बनेगा। ठीक है, तो हम इसमें एक विधि की सहायता से इसको कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया, सबसे पहले एक उत्तल लेंस लेना, यहाँ पर जैसे दिखाया गया है, इसके आधे भाग को काले कागज से ढक लेना। उसके बाद किसी स्टैंड के सहारे कसकर एक साइड मोमबत्ती जला देना तो और दूसरी तरफ कोई पर्दा रख देना वाइट कलर का, तो पर्दे पर मोमबत्ती का प्रतिबिंब बना हुआ आपको दिखाई देगा। अब क्या होगा कि आपको एक चीज यहां पर याद रखनी है कि जो प्रतिबिंब बना है उसकी संरचना, नोट पॉइंट करके लिखना इसी में, जो प्रतिबिंब बना है, प्रतिबिंब जो बना है तो प्रतिबिंब की संरचना लेंस के आकार पर निर्भर नहीं करती, लेंस के आकार पर निर्भर नहीं करती। मतलब ये हुआ, आप कितना भी छोटे से छोटा लेंस ले लीजिए, प्रतिबिंब की संरचना वही बनेगी, पूरा ही प्रतिबिंब बनेगा। अगर आप सोचें घर पर आप एग्जाम्पल कर सकते हैं कैसे, निर्भर नहीं करती। आप एक शीशा लेना पाँच फुट का, उसमें भी आपका प्रतिबिंब बनेगा। आप एक ढाई फीट का शीशा ले लेना, उसमें भी आपका प्रतिबिंब बनेगा, पूर्ण प्रतिबिंब बनेगा। ठीक है। दूसरा कि परंतु क्या होगा, जो प्रतिबिंब की चमक है वो कम हो जाएगी, परंतु जो प्रतिबिंब बना है उसकी ब्राइटनेस कम हो जाएगी, प्रतिबिंब की चमक कम हो जाती है। समझिए कैसे हो जाती है। मान लीजिए आपने इसको कागज से नहीं ढका था तो 100 प्रकाश की किरणें गुजर रही थी, एक एग्जाम्पल, 100 ने यहां पर प्रतिबिंब बनाया। अब जब आपने इसको ढक दिया कागज से, तो ढकने पर आधे ढक दिए, मान लीजिए 50 प्रतिबिंब, अब जाएंगी 50 किरणें, किरणें कम हो जाएंगी, तो यहां पर उसकी प्रतिबिंब का जो क्या है, ब्राइटनेस है, प्रतिबिंब की क्या है, चमक, वो चमक क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, चमक क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ये मत सोचना, पहला इसमें आपको कंफ्यूजन ये होगा कि अगर हमने कागज से ढक दिया क्या आधा प्रतिबिंब दिखेगा? नहीं, आधा नहीं दिखता, प्रतिबिंब पूरा ही दिखाई देगा, पर अंतर क्या होगा, चमक का केवल। किसका अंतर होगा, चमक का। ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर देखते हैं टेन। क्वेश्चन नंबर टेन, टेन में क्या कह रहा है, पाँच सेंटीमीटर लंबा कोई बिंब, बिंब का मतलब कोई भी वस्तु है, दस सेंटीमीटर फोकस दूरी के किसी अभिसारी लेंस, अभिसारी लेंस का क्या मतलब होता है, अभिसारी लेंस का मतलब क्या होगा, उत्तल लेंस। क्या होगा, उत्तल लेंस। कौन सा लेंस होगा, उत्तल लेंस। सबसे पहले हमें यही लिखना है उत्तल लेंस। अब हमें पता होना चाहिए कि उत्तल लेंस के लिए you negative होता है, बाकी सब पॉजिटिव, ठीक है। सर पढ़िए क्या बोल रहा है।
आगे पाँच सेंटीमीटर लंबा कोई बिंब, यानी कि जो प्रतिबिंब है उसकी लंबाई कितनी है, पाँच सेंटीमीटर, यानी कि जो वस्तु दी है उसकी लंबाई पाँच सेंटीमीटर है। तो हम लिखेंगे क्या, प्रतिबिंब की लंबाई यानी कि ऑब्जेक्ट ओ कितना है, पाँच सेंटीमीटर। आगे पढ़िए, दस सेंटीमीटर फोकस दूरी के एफ बराबर कितना दिया है, प्लस दस लेंगे क्योंकि उत्तल लेंस के लिए सारी चीज़ें पॉजिटिव you छोड़कर। किसी अभिसारी लेंस से 25 सेंटीमीटर दूरी पर रखा है, यू बराबर कितना होगा, माइनस पच्चीस सेंटीमीटर। आगे पढ़िए, किरण आरेख खींचकर बनने वाली प्रतिबिंब की स्थिति, साइज तथा प्रकृति निकालनी है। आपको वी निकालना है और प्रतिबिंब का आकार निकालना है आई। ये क्वेश्चन है आपके पास। अब किसकी बात की है उसने, लेंस की। तो लेंस का सूत्र क्या होता है, वन अपॉन एफ बराबर one upon V minus one upon U से। देखिए वन अपॉन एफ कितना दिया है, दस बराबर वन अपॉन वी कितना दिया है, निकालना है one upon V minus one upon U कितना दिया है, माइनस पच्चीस, तो ये प्लस हो जाएगा। हमें निकालना है वन अपॉन वी, क्या निकालना है, वन अपॉन वी. तो one upon V equals to, इसको इधर ले जाएंगे तो माइनस का हो जाएगा one by ten minus one by twenty five. LCM कितना जाएगा दोनों का, ट्वेंटी फाइव पचास, दस से पचास जाएगा पाँच बार, पाँच एकम पाँच, पच्चीस से पचास जाएगा दो बार, दो एकम दो। तो इस तरह से आप देखेंगे कि वन अपॉन वी की वैल्यू आ गई कितना, तीन बटे पचास, और वी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पचास बटे तीन सेंटीमीटर। तो वी कितना बना, पचास बटे तीन सेंटीमीटर, या आप लिख सकते हैं sixteen point six seven centimetre. कितनी दूरी पर बना है, sixteen point six seven centimetre पर। अब आपको क्या निकालना है, इसकी आकार और निकालना है। देखिए रेखीय आवर्धन का सूत्र होता है m equals to V upon U या I upon O, V upon U या आई अपॉन ओ। रखिए वैल्यू, इन दोनों का यूज करेंगे। V upon U equals to I upon O. V कितना दिया है, वी निकाला है हमने पचास बटे तीन, तीन नीचे चला जाएगा। यू कितना दिया है, यू दिया है यहाँ पर कितना, माइनस पच्चीस, यू कितना दिया है, माइनस पच्चीस बराबर आई कित निकालना है और ओ कितना दिया है, ओ दिया है कितना, पाँच सेंटीमीटर लंबा, तो ये ओ कितना दिया है? पाँच। ओ कितना दिया है? पाँच। इसको सोल्व करेंगे, माइनस ऊपर चला जाए, पच्चीस दूनी पचास, दो बार माइनस दो बटे तीन बराबर आई बटे पाँच। तो क्रॉस मल्टीप्लाई कैंची वाली थ्री आई इक्वल्स टू पाँच दूनी दस, तो आई की वैल्यू कितनी आएगी? माइनस दस बटे तीन। आई की वैल्यू कितनी आएगी? माइनस दस बटे तीन या minus three point three three centimetre. तो जो प्रतिबिंब बना है उसकी ऊंचाई कितनी है? Three point three three centimetre. वस्तु की ऊंचाई कितनी है? पाँच सेंटीमीटर। इसका मतलब प्रतिबिंब छोटा बना है। कैसा बना है प्रतिबिंब? छोटा। ठीक है, प्रतिबिंब कैसा बना है? छोटा। तो आप इसका किरण आरेख खींचकर दिखा सकते हैं। कैसे दिखाएंगे? एक उत्तल दर्शन, उत्तल लेंस बनाना। उत्तल लेंस के सामने कोई वस्तु रखी होगी, कितनी दूरी पर, कितनी दूरी बोला था उसने? देखिए क्वेश्चन में ये बोला 25 सेंटीमीटर की दूरी पर। ये 25 सेंटीमीटर की दूरी पर कोई वस्तु रखी हुई है, ये दूरी है 25 सेंटीमीटर। फोकस दूरी कितनी आई थी इसकी? देखिए दूसरे पेन का यूज कर देता हूँ। कितना होगा कि 25 सेंटीमीटर पर कोई वस्तु रखी है ए डैश, सॉरी ए और बी, इससे प्रकाश की किरणें चलेगी, एक समांतर जाएगी, टकराएगी इस तरह से। ठीक है, दूसरी प्रकाश की किरणें कहाँ से होकर जाएगी? सेंटर से, प्रकाशिक केंद्र से, और इस तरह से मिल जाएगी। और कहीं पर इधर प्रतिबिंब बनेगा, और जो प्रतिबिंब बना है वो दूरी कितनी है? अभी हमने निकाला था ऊपर 16.67 सेंटीमीटर। कितना बना था? 16.67 सेंटीमीटर जो वी बना था। ठीक है, और फोकस दूरी यहाँ थी, और कितनी दी थी फोकस दूरी? 10 सेंटीमीटर। कितनी दी है? ये दूरी कितनी है? 10 सेंटीमीटर। तो इस तरह से आपको इसका डायग्राम बनाना है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर 11, 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी का कोई अवतल लेंस किसी बिंब का प्रतिबिंब लेंस से 10 सेंटीमीटर दूरी पर बनाता है, बिंब लेंस से कितनी दूरी पर स्थित है? तो सबसे पहले हमें क्या लिखना होता है? अवतल लेंस। क्या लिखा है? अवतल लेंस के लिए। तो अवतल लेंस जैसे ही हमने लिखा, हमें याद आ जाना चाहिए कि अवतल लेंस के लिए यू वी एफ सब कुछ नेगेटिव होता है। पढ़िए, 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी यानी कि एफ बराबर कितना दिया है? 15। कैसा लेंगे? माइनस पंद्रह। अवतल लेंस किसी बिंब का प्रतिबिंब लेंस से 10 सेंटीमीटर दूरी पर बनाता है, तो v बराबर प्रतिबिंब बना रहा है माइनस दस सेंटीमीटर। बिंब लेंस से कितनी दूरी पर स्थित है? U निकालना है, कितना है, क्या निकालना है? U निकालना है, कितना आएगा। फॉर्मूला क्या यूज करेंगे इसमें? One upon F equals to one upon V, lens है तो माइनस वन अपॉन you से वन अपॉन एफ कितना है? माइनस पंद्रह, वन अपॉन equals to one upon V कितना दिया है, वी दिया है कितना, देखिए कहाँ है ये माइनस दस, माइनस एक बटे दस, माइनस वन अपॉन यू. करिए आगे, देखिए माइनस वन अपॉन फिफ्टीन इधर लिया है plus one upon ten equals to minus one upon U. LCM लिया तीस, कैसे करते हैं सोल्व आगे देखिए, पंद्रह और दस का एलसीएम तीस, पंद्रह तीस से कितनी बार जाएगा दो बार, दो की इसके ऊपर गुना करते हैं माइनस दो प्लस दस तीस से तीन बार तीन के ऊपर गुना तीन बराबर माइनस वन अपॉन यू. तो यहाँ से आया one by thirty equals to minus one upon U, और यू की वैल्यू कितनी आ गई माइनस तीस सेंटीमीटर। तो इस तरह से यू कितना आया माइनस तीन सेंटीमीटर आपका आंसर। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर बारह देख सकते हैं आप ग्यारह को इस तरह से। ठीक है, अब आएगा क्वेश्चन नंबर बारह। बारह कह रहा है पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी के किसी उत्तल दर्पण, तो सबसे पहले मैंने क्या बताया आपको, जो दर्पण दिया है वो लिखेंगे, उत्तल दर्पण के लिए। तो उत्तल जैसे हमने लिखा हमें पता लग जाना चाहिए कि उत्तल दर्पण के लिए you negative बाकी सब पॉजिटिव। पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी एफ बराबर कितना है प्लस पंद्रह सेंटीमीटर, क्योंकि उत्तल दर्पण है सब प्लस होगा। किसी उत्तल दर्पण से कोई बिंब दस सेंटीमीटर दूरी पर रखा है, यू बराबर कितने पर रखा है माइनस दस सेंटीमीटर। प्रतिबिंब की स्थिति v निकालना है, दर्पण है तो फॉर्मूला लगेगा one upon F equals to one upon V plus one upon U से। ये कहाँ से आया सर? ये फॉर्मूला होता है one upon F equals to कितना होता है one upon V plus one upon U. Value रखिए one upon fifteen equals to one upon V निकालना है, वी निकालना है, वी प्लस माइनस हो जाएगा वन अपॉन टेन, टेन इधर ले आएंगे one upon fifteen minus minus plus one upon ten equals to one upon V. तो वन अपॉन वी की वैल्यू कितनी आ गई, पंद्रह और दस का एलसीएम फिर थर्टी आया, पंद्रह से तीस गया दो बार, दो एकम दो, दस से तीस गया तीन बार, तीन वन जा थ्री, तो कितना आया वन अपॉन वी की वैल्यू थ्री और टू फाइव अपॉन थर्टी। हमें निकालना है वी, यहाँ आंसर मत छोड़ देते हैं बहुत बच्चे, हमें निकालना होता है वी ना कि वन अपॉन वी. तो थर्टी अपॉन फाइव कितना आएगा v equals to six centimetre. तो बारह में जो v की वैल्यू आएगी कितनी आएगी सिक्स सेंटीमीटर, कितना है सिक्स सेंटीमीटर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर क्या चलेगा हमारा? क्वेश्चन नंबर थर्टीन। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर थर्टीन। ये बोर्ड में पूछा हुआ क्वेश्चन है कई बार। एक समतल दर्पण द्वारा उत्पन्न आवर्धन प्लस वन है, इसका क्या अर्थ है? आपको बताना है m बराबर प्लस वन का क्या अर्थ है, बताना है। देखिए जो रेखीय आवर्धन होता है, रेखीय आवर्धन, क्या रेखीय आवर्धन, उसका फॉर्मूला क्या होता है? M बराबर माइनस वी बटे यू. अगर दर्पण की बात करें तो क्या होता है? माइनस या प्रतिबिंब की लंबाई, प्रतिबिंब की लंबाई और वस्तु की लंबाई के अनुपात को क्या बोलते हैं हम? वस्तु की लंबाई के अनुपात को क्या बोलते हैं? आई बटे ओ। क्या बोलते हैं? रेखीय आवर्धन एम। क्या बोलते हैं? रेखीय आवर्धन एम। देखिए अब तीन केस बनते हैं, पहला केस, दूसरा, तीसरा। अगर आई ओ से बड़ा है, पहला केस, दूसरा केस आई की वैल्यू ओ के इक्वल, तीसरा केस आई की वैल्यू ओ से लेस देन। तीन केस बनते हैं, ठीक है। इन तीन केस में हमें बताना है। तो अगर आई की वैल्यू ओ से बड़ा है, इसका मतलब, या आप उल्टा कह सकते हैं, देखिए अगर ऐसे ना लिखकर इसको मैं ऐसे लिखता हूँ जब समझाऊंगा, अगर m एक से बड़ा है या m एक से छोटा है या m one है, इसका क्या मतलब हो सकता है? प्लस माइनस वन कुछ भी हो सकता है, ठीक है। M एक से बड़ा है तो इसका क्या मतलब है? तो m का मान एक से बड़ा है, इसका मतलब कब, देखिए इन दोनों का रेशो एक से बड़ा कब बनेगा? जब ऊपर वाला बड़ा हो नीचे वाला छोटा हो। मान लीजिए पाँच चार है, एक केस में पाँच चार है, एक में पाँच छः है, एक में पाँच पाँच है। इस केस में आप देखेंगे कि बड़ा, एक की वैल्यू बड़ी आएगी, इसका मतलब ये होगा कि आई ओ से बड़ा आएगा, यानी कि जो प्रतिबिंब की लंबाई है वो वस्तु की लंबाई से बड़ी होगी। दूसरे वाले केस में देखेंगे अगर आई इस केस में आई ओ से छोटा होगा, जब ये पाँच है ये छः है, एक एग्जाम्पल हमने माना, तो क्या होगा कि इसका रेशो एक से कम आएगा, इसका मतलब प्रतिबिंब की लंबाई वस्तु की लंबाई से छोटी होगी। और जब आई ओ के बराबर होगा, ये भी पाँच है तो ये भी पाँच है, डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, क्या आएगा? वन। यहाँ डिवाइड करेंगे लेस देन वन, यहाँ ग्रेटर देन वन। तो क्या होगा इन वाले केस में आप देखोगे कि आई इक्वल्स टू ओ, यानी कि प्रतिबिंब की लंबाई वस्तु की लंबाई के बराबर है। उसने पूछा है प्लस वन का क्या अर्थ है, अर्थ है। देखिए पहले मैं आपको बताता हूँ m equals to plus minus one का क्या अर्थ है। अभी मैंने आपको लिखा कि m equals to plus minus one का अर्थ है कि प्रतिबिंब की लंबाई, प्रतिबिंब की लंबाई बराबर होगी किसकी? वस्तु की लंबाई के। अगर m प्लस वन है, इसके दो केस बनेंगे, एक m प्लस वन और एक m माइनस वन। अगर प्लस वन है, इसका मतलब जिस डायरेक्शन में वस्तु रखी है उसी डायरेक्शन में प्रतिबिंब बना है, मतलब प्रतिबिंब वस्तु के रेस्पेक्ट में, प्रतिबिंब वस्तु के रेस्पेक्ट में कैसा बनेगा? सीधा बनेगा। कैसा बनेगा? सीधा। और m equals to minus one का अर्थ है कि प्रतिबिंब ऐसे रखा है तो वस्तु ऐसे बनेगी, या वस्तु ऐसे रखी हुई है तो प्रतिबिंब ऐसे बनेगा। मतलब प्रतिबिंब वस्तु के रेस्पेक्ट में क्या होता है? उल्टा। कैसा होता है? उल्टा। तो आपको क्या लिखना है? M equals to plus one का मतलब ये है, क्या है? M equals to plus one का अर्थ है कि जो प्रतिबिंब है उसकी लंबाई वस्तु के लंबाई के बराबर होगी तथा प्रतिबिंब वस्तु के रेस्पेक्ट में कैसा बनता है? सीधा बनेगा। ठीक है, ये आपको लिखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चौदह पांच सेंटीमीटर लंबाई का कोई बिंब तीस सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या के किसी उत्तल दर्पण, यहीं पर अंडरलाइन कर देंगे उत्तल दर्पण, किसकी बात चल रही है? उत्तल दर्पण के लिए। उत्तल दर्पण के लिए you negative, बाकी सब पॉजिटिव, इस तरह से बनता है उत्तल दर्पण आपका। ठीक है, देखिए क्या आएगा, उसने कहा है क्या पांच सेंटीमीटर लंबाई, यानी कि प्रतिबिंब की लंबाई को लिखते हैं आई से, पांच सेंटीमीटर। बिंब तीस सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या के आर बराबर तीस सेंटीमीटर दिया है, तो यहीं से एफ निकाल देंगे। एफ का फॉर्मूला होता है आर बाई टू, यानी कि तीस बटे दो कितना आ जाएगा, प्लस पंद्रह सेंटीमीटर। सामने बीस सेंटीमीटर दूरी पर रखा है, u बराबर माइनस बीस सेंटीमीटर। प्रतिबिंब की स्थिति, प्रकृति और साइज बताना है। ठीक है, चलिए फॉर्मूला दर्पण की बात कर रहा है तो दर्पण के लिए फॉर्मूला क्या लगेगा, वन अपॉन एफ बराबर one upon V plus one upon U से क्या बनेगा, देखिए वन अपॉन एफ कितना है, पंद्रह, कितना है पंद्रह, वन अपॉन वी है निकालना है, वी निकालना है, plus one upon U minus एक बटे बीस, तो एक बटे पंद्रह प्लस एक बटे बीस बराबर एक बटे वी. अब one upon V equals to पंद्रह और बीस का एलसीएम कितना आएगा, पंद्रह चौक साठ, सिक्सटी आ गया। कितना आ गया, सिक्सटी। पंद्रह से साठ जाएगा चार बार, चार एकम चार, बीस से साठ जाएगा तीन बार, तीन एकम तीन। तो इस तरह से आप देखेंगे कि वन अपॉन वी की वैल्यू आ गई सात बटे साठ, लेकिन हमें निकालना है वी की, तो सिक्सटी अपॉन सेवन सेंटीमीटर। इसको डिवाइड करेंगे कितना आएगा, सात अट्ठे छप्पन, चालीस, सात पंजे पैंतीस, फोर सेंटीमीटर। अब आपको एम और निकालना है। एम का फॉर्मूला होता है माइनस वी बटे यू या आई बटे ओ दर्पण के लिए, और लेंस के लिए यहाँ प्लस में आएगा, ठीक है। तो एम ये दोनों यूज करेंगे, minus V upon U equals to I upon O. तो आप देखेंगे माइनस वी की वैल्यू अभी निकाली है हमने, कितनी आई sixty upon seven, sixty upon seven into U कितना दिया है क्वेश्चन में, देखिए यहीं पर मिल जाएगा। यू कितना दिया है बीस सेंटीमीटर, कितना दिया है बीस, तो माइनस बीस, माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा। आई और ओ कितना दिया है पाँच, कितना दिया है पाँच, तो बीस से कट गया तीन बार, three by seven equals to I by five. तो आई की सेवन, आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी फिफ्टीन, और आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी फिफ्टीन अपॉन सेवन सेंटीमीटर। तो इस तरह से जब भी आपको पूछा जाएगा प्रतिबिंब की स्थिति, प्रकृति और साइज, प्रकृति कैसा होगा, v equals to positive आया है तो कैसा बनेगा, वास्तविक बनेगा। कैसा बनेगा, वास्तविक, क्योंकि उत्तल दर्पण में वास्तविक ही होता है इसलिए वास्तविक ही बनेगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, डायरेक्ट आपको बोर्ड के पेपर में देखने के लिए मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं। फिफ्टीन क्या है, सात सेंटीमीटर साइज का कोई बिंब। सबसे पहले देखेंगे कौन सा दर्पण है, अवतल। तो यहाँ लिखेंगे अवतल दर्पण के लिए सात सेंटीमीटर का साइज है, तो आई बराबर, सॉरी आई ओ, ओ बराबर कितना है सात सेंटीमीटर। शायद पिछले क्वेश्चन में देखना, पिछले क्वेश्चन में आई लिखा था या ओ, पिछले क्वेश्चन में देखना गलती हो गई। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखना एक बार, फोर्टीन में क्या है, फोर्टीन में पाँच सेंटीमीटर लंबाई दी है, यानी कि ओ दिया है, ये ओ, ओ दिया है फाइव, ठीक है। आई निकालना था, ओ कितना दिया, ठीक है, यहाँ तो हमने ठीक रखा है, ठीक है। चलिए, तो ओ कितना दिया है सात सेंटीमीटर का कोई बिंब अट्ठारह सेंटीमीटर फोकस दूरी के, एफ बराबर कितना दिया अट्ठारह, माइनस होगा प्लस, माइनस अट्ठारह, क्यों होगा, अवतल दर्पण है, सारी चीज़ें नेगेटिव होगी। सामने सत्ताईस सेंटीमीटर दूरी पर रखा गया है, यू बराबर माइनस सत्ताईस सेंटीमीटर। दर्पण से कितनी दूरी पर रखे किसी पर्दे को कि उसका स्पष्ट फोकसित प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सके, उसका साइज और प्रकृति बतानी है आपको। तो आपको वी निकालना है और आई निकालना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सात नंबर छः नंबर में पूछा हुआ है कई बार, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन को हमें करना है, देखिए कैसे करेंगे इसको। तो क्या करते हैं, देखिए सबसे पहले दर्पण का सूत्र लगाएंगे, <coughs> one upon F equals to one upon V plus one upon U से। रखिए वैल्यू, वन अपॉन एफ कितना है, one upon F, one upon F है minus eighteen equals to one upon V निकालना है minus one upon U, U कितना है माइनस ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी माइनस इधर चला गया twenty seven, minus one upon eighteen इधर लाएंगे तो प्लस हो जाएगा one upon twenty seven equals to one upon V. तो वन अपॉन वी कितना आ गया, वन अपॉन वी अट्ठारह सत्ताईस का एलसीएम आता है फिफ्टी फोर, अट्ठारह से फिफ्टी फोर जाएगा तीन बार, तीन की माइनस एक में तो माइनस तीन, सत्ताईस जाएगा फिफ्टी फोर से दो बार, दो की एक में दो, तो यहाँ से देखेंगे वन अपॉन वी की वैल्यू आ गई minus three, minus three plus two minus one upon fifty four, तो वी की वैल्यू आ जाएगी minus fifty four centimetre. Minus बना है और माइनस ही होता है, इसलिए प्रतिबिंब वास्तविक है। कैसा है प्रतिबिंब? वास्तविक। अब हम निकालेंगे क्या, एम। एम का फॉर्मूला होता है माइनस we बटे U equals to I upon O, तो ये दोनों यूज करेंगे minus V upon U equals to I upon O. देखिए माइनस we निकाला है अभी हमने, कितना आया है माइनस फिफ्टी फोर, you था हमारा minus twenty seven equals to I और ओ दिया था सात सेंटीमीटर, माइनस से माइनस गया, सत्ताईस से फिफ्टी फोर गया टू बार, सेवन की टू में हो जाएगी, तो I equals to two into seven, तो आई इक्वल्स टू कितना हो गया फोर्टीन सेंटीमीटर। तो जो प्रतिबिंब की ऊंचाई सात सेंटीमीटर की इमेज थी वो कितने सेंटीमीटर की बनेगी, फोर्टीन सेंटीमीटर की। इसका मतलब रेखीय आवर्धन कितना होगा इसमें, दो। कितना होगा, दो। ठीक है, तो इस तरह से आपका इसका आंसर हो जाएगा, देख सकते हैं आप इसमें। ठीक है, ये इसका आंसर है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, उस लेंस की फोकस दूरी, क्वेश्चन नंबर क्या है सिक्सटीन। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, उस लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए, एफ निकालना है, जिसकी क्षमता P बराबर कितना दे रखा है माइनस टू पॉइंट जीरो डायोप्टर है, और किस प्रकार का लेंस है। देखिए फोकस दूरी होती है हंड्रेड अपॉन पी, या P होता है हंड्रेड अपॉन एफ। ठीक है, तो हंड्रेड अपॉन पी कितना है माइनस दो, तो माइनस दो से इसको डिवाइड करेंगे तो फोकस दूरी आ जाएगी माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर। और फोकस दूरी माइनस में किसकी होती है, कौन से लेंस की होती है, अवतल लेंस की।
कौन से लेंस की होगी? अवतल लेंस। ये भी आपको याद रखना है, ये भी पूछा जाता है कि फोकस दूरी माइनस में आई है तो कौन सा लेंस होगा? अवतल लेंस। आज का लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का, question number seventeen. Question number seventeen, कोई डॉक्टर 1.5 डायोप्टर चश्मा का संशोधन लेंस निर्धारित करता है। लेंस की क्षमता है प्लस 1.5 डायोप्टर, या आप लिख सकते हैं थ्री बाई टू डायोप्टर। क्यों लिख दिया 1.5 को three point three by two? क्योंकि 1.5 का मतलब है डेढ़ और थ्री बाई टू का मतलब भी क्या है? डेढ़। लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए, क्या लेंस अभिसारी है या अपसारी है? देखिए लेंस की फोकस दूरी निकालनी है एफ। एफ का क्या फॉर्मूला होता है? Hundred upon P. Hundred P है कितना? थ्री बाई टू, टू पर चला जाएगा टू हंड्रेड अपॉन थ्री। इसको इससे डिवाइड करेंगे कितना आएगा? तीन छः अट्ठारह, दो बीस, तीन छः अट्ठारह, दो बीस, sixty six point six seven centimetre आ जाएगी प्लस में। और फोकस दूरी प्लस में है तो इसका मतलब कौन सा लेंस होगा? उत्तल लेंस। कौन सा लेंस होगा? उत्तल लेंस। और उत्तल लेंस की प्रकृति कैसी होती है? अभिसारी। वो प्रकाश किरणों को क्या कर देता है? इकट्ठा कर देता है, इसलिए प्रकृति कैसी होती है? अभिसारी। तो यहाँ पर हमारा आंसर कितना हो जाएगा? Sixty six point six seven. ठीक है, तो इस तरह से आपके जो क्वेश्चन नंबर, सॉरी, जो कितने क्वेश्चन है? सोलह। कितने क्वेश्चन है? सोलह। वे सोलह क्वेश्चन खत्म होते हैं यहाँ, सॉरी सत्रह क्वेश्चन क्या होते हैं? समाप्त होते हैं। इसके बाद आपका नया चैप्टर चलेगा, ठीक है, वो चैप्टर बायोलॉजी से होगा या फिर फिजिक्स से, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो शेयर करना। धन्यवाद।